Hello friends, welcome to crazy GK trick. आज का वीडियो सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो सेशन में हम जो पद्म अवार्ड्स डिक्लेयर किए गए हैं भारत सरकार द्वारा, उनको डिस्कस करेंगे। हर साल पद्म पुरस्कारों की घोषणा गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे के अवसर पर की जाती है और इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है राष्ट्रपति द्वारा मार्च अप्रैल महीने में किया जाता है। इस साल फ्रेंड्स हम देखते हैं कि टोटल मिलाकर 132 Padma Award को डिक्लेयर किया गया है। 2024 में फ्रेंड्स 5 पद्म विभूषण अवार्ड दिए गए हैं, 17 पद्म भूषण अवार्ड दिए गए हैं और 110 पद्मश्री अवार्ड दिए गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना चाहिए कि 2024 में हम देखते हैं कि 23 जनवरी के दिन भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी को सम्मानित किया गया था, तो इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा। फ्रेंड्स Padma Award भी नागरिक पुरस्कार हैं और इस साल हम देखते हैं कि 30 महिलाओं को Padma Award से सम्मानित किया गया है। इसी के साथ 9 व्यक्तियों को मरण उपरांत यानी कि पोस्टुमसली पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। साथ में यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि 8 ऐसे व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार दिया गया है जो कि या तो फॉरेनर्स हैं, एनआरआई हैं, पीआईओ हैं या फिर ओसीआई हैं। इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। टोटल मिलाकर हम देखते हैं कि 134 लोगों को पद्म पुरस्कार से 2024 में सम्मानित किया गया है। यहाँ पर पुरस्कार 132 दिए गए हैं मगर लोग 134 हैं। ऐसा इसलिए फ्रेंड्स क्योंकि दो पद्मश्री यहाँ पर डुओ कैटेगरी यानी कि दो लोगों को एक साथ दिए गए हैं, इसलिए फ्रेंड्स पुरस्कार 132 हैं और व्यक्ति 134। इस पॉइंट को भी जरूर नोट करिएगा। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम 2024 के जो इम्पोर्टेंट पद्म पुरस्कार हैं उनको डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम एक MCQ सेशन सॉल्व करेंगे जहां पर हम ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो हमको एग्जाम्स में देखने को मिल सकते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन और डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले 2024 के पद्म पुरस्कारों को। पद्म पुरस्कार भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है। यह पुरस्कार कला, समाज सेवा, विज्ञान, उद्योग, चिकित्सा, साहित्य, खेलकूद के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए प्रदान किए जाते हैं। पद्म पुरस्कारों की शुरुआत 1954 में की गई थी। सबसे पहली बार हम देखते हैं कि 1954 में ही पद्म पुरस्कारों को दिया गया था। फ्रेंड्स भारत सरकार द्वारा तीन प्रकार के पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। 2024 में जैसा कि हमने डिस्कस किया 132 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। यहाँ पर 5 पद्म विभूषण दिए गए हैं, 17 पद्म भूषण दिए गए हैं और 110 पद्मश्री दिए गए हैं। और जैसा कि हमने डिस्कस किया था 2024 में ही बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है। इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। कर्पूरी ठाकुर जी पर हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, अगर फ्रेंड्स आपने वो नहीं देखा है तो उसको एक बार ज़रूर देखिएगा, वहाँ पर आपको इनसे संबंधित कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आइए फ्रेंड्स अब हम 2024 के पद्म विभूषण अवार्ड को डिस्कस कर लेते हैं।
पद्म विभूषण भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। 2024 में फ्रेंड्स पांच व्यक्तियों को पद्म विभूषण प्रदान किया गया है। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं कि अभिनेत्री वैजयंती माला बाली जो कि तमिलनाडु से आती हैं, उनको पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यहाँ पर इस बात को नोट करिएगा कि वैजयंती माला जी ना ही सिर्फ अभिनेत्री हैं बल्कि वो फ्रेंड्स सांसद भी रह चुकी हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स वो भारतीय सांस्कृतिक नृत्य भरतनाट्यम में भी निपुण हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। इसके बाद हम देखते हैं कि तेलुगु मेगा स्टार के चिरंजीवी को भी पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट भारत के उपराष्ट्रपति रहे एम वेंकैया नायडू जी को भी पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है, इस पॉइंट को जरूर नोट करिएगा। फिर हम देखते हैं कि बिहार के विंदेश्वर पाठक जी को मरण उपरांत सामाजिक कार्य के लिए पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पर विंदेश्वर पाठक सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर हैं, इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। और लास्ट में तमिलनाडु की भरतनाट्यम डांसर पद्मा सुब्रमण्यम को भी 2024 में पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है, इस पॉइंट को नोट करिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने 2024 के सभी पद्म विभूषण अवार्ड को डिस्कस कर लिया है। आइए अब हम देखते हैं 2024 में दिए गए पद्म भूषण अवार्ड को। पद्म भूषण भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। 2024 में 17 व्यक्तियों को पद्म भूषण पुरस्कार प्रदान किया गया है। आइए एक एक करके 2024 के पद्म भूषण विजेताओं पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि एम फातिमा बीबी को मरण उपरांत ये पुरस्कार दिया गया है। फ्रेंड्स इस पॉइंट को नोट करिएगा कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज थी एम फातिमा बीबी, उनको फ्रेंड्स 2024 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। श्री हरमोस्ची एन कामा जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र से आते हैं, उनको भी ये पुरस्कार दिया गया है। फिर friends very important Shri Mithun Chakraborty जो कि सिनेमा जगत के वेटरन एक्टर हैं, उनको भी इस साल पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके बाद हम देखते हैं कि उद्योग जगत के सीताराम जिंदल जी को भी ये अवार्ड दिया गया है। फिर यहाँ पर नोट करिएगा कि ताइवान के यंग लियू जो कि उद्योग के क्षेत्र से आते हैं, उनको भी इस साल पद्म भूषण अवार्ड दिया गया है। ये एक फॉरेनर हैं, इस पॉइंट को जरूर नोट करिएगा। फिर महाराष्ट्र के अश्वनी बालचंद मेहता जी को ये पुरस्कार दिया गया है। पश्चिम बंगाल से सत्यब्रता मुखर्जी को ये पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद हम देखते हैं कि महाराष्ट्र के श्री राम नायक को यह पुरस्कार दिया गया है। राम नायक जी के बारे में इस पॉइंट को नोट करिएगा कि ये यूपी के राज्यपाल भी रह चुके हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि गुजरात के तेजस मधुसूदन पटेल जी को यह पुरस्कार दिया गया है। फिर फ्रेंड्स केरल के श्री ओलंचेरी राजगोपाल जी को यह पुरस्कार दिया गया है।
इसके अलावा फ्रेंड्स महाराष्ट्र के श्री दत्तात्रेय अंबादास मयालू, जो कि राजदत्त नाम से प्रसिद्ध हैं, उनको यह पुरस्कार दिया गया है। इनके बारे में फ्रेंड्स इस पॉइंट को नोट करिएगा कि ये एक मराठी फिल्म डायरेक्टर हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि लद्दाख के श्री टोंगडन रिनपोचे जी, जो कि आध्यात्मिक क्षेत्र से आते हैं, उनको मरण उपरांत ये पुरस्कार दिया गया है। फिर फ्रेंड्स सिनेमा जगत के प्रसिद्ध म्यूजिक डायरेक्टर प्यारेलाल शर्मा जी को यह पुरस्कार दिया गया है। आप सभी ने बॉलीवुड में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी की जोड़ी के बारे में सुना होगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पर याद रखिएगा कि प्यारेलाल शर्मा जी को इस साल पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके बाद बिहार के चंदेश्वर प्रसाद ठाकुर जी को मेडिसिन के क्षेत्र से पुरस्कार दिया गया है। फिर फ्रेंड्स हम देखते हैं कि पश्चिम बंगाल के प्रसिद्ध सिंगर उषा उत्तम जी को यह पुरस्कार दिया गया है। इनको नोट करिएगा, यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। इसके बाद हम देखते हैं तमिलनाडु के श्री विजयकांत को मरण उपरांत पुरस्कार दिया गया है। फिर लास्ट में हम देखते हैं कि महाराष्ट्र के श्री कुंदन व्यास जी, जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र से आते हैं, उनको भी इस साल 2024 में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सभी पद्म भूषण अवार्ड को डिस्कस कर लिया है। आइए फ्रेंड्स अब हम 2024 के पद्मश्री अवार्ड्स को डिस्कस कर लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। फ्रेंड्स अगर आप crazy gk trick के साथ जनरल स्टडीज़ के सब्जेक्ट्स को पढ़ना चाहते हैं तो फ्रेंड्स Root एप्लीकेशन और crazy gk trick application पर आपको सभी इंपॉर्टेंट जनरल स्टडीज़ सब्जेक्ट्स के कोर्सेज अवेलेबल हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर history, polity, geography, science, economics और फ्रेंड्स आर्ट एंड कल्चर के साथ साथ अब आपको foreign affairs, Indian society, environment, science tech और भी जनरल स्टडीज़ के नए कोर्सेज देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप किसी भी सब्जेक्ट को इन डेप्थ पढ़ना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर Root एप्लीकेशन और crazy gk trick एप्लीकेशन को विजिट करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। पद्मश्री भारत सरकार द्वारा आमतौर पर सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही दिया जाता है। ये पुरस्कार फ्रेंड्स उन लोगों को दिया जाता है जो कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान, खेल, चिकित्सा, समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष योगदान देते हैं। फ्रेंड्स 2024 में हम देखते हैं कि 110 पद्मश्री अवार्ड्स घोषित किए गए हैं और फ्रेंड्स 2024 में 112 व्यक्तियों को ये अवार्ड दिए जाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स दो पद्मश्री अवार्ड्स डुओ कैटेगरी यानी कि दो लोगों को एक साथ दिए गए हैं, इसलिए फ्रेंड्स पद्मश्री 110 दिए गए हैं और 112 व्यक्तियों को ये अवार्ड मिलेंगे। इस पॉइंट को नोट करिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम सभी पद्मश्री विजेताओं पर तो नज़र नहीं डाल पाएंगे, मगर प्रमुख पद्मश्री विजेताओं पर नज़र डाल लेते हैं, जहाँ से एग्जाम्स में क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इस साल भारत सरकार ने 34 ऐसे व्यक्तियों को पद्मश्री दिया है जिनका काम बेसिकली अनसंग और यूनिक है, यानी कि फ्रेंड्स बहुत अलग काम जिन्होंने किया है और जिनके काम को अभी तक सराहना या फिर पहचान नहीं मिली है, ऐसे 34 व्यक्तियों को भारत सरकार ने पद्मश्री दिया है। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं पार्वती बरुआ को।
फ्रेंड्स, ये पहली महिला महावत हैं जिनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इन्होंने अपना जीवन फ्रेंड्स हाथियों की देखभाल और उनके संरक्षण में समर्पित कर दिया है। ये आसाम से आती हैं, इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। और ये एशियन एलिफेंट स्पेशलिस्ट ग्रुप की मेंबर हैं, इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। फिर हम देखते हैं चामी मुर्मू जी को। फ्रेंड्स, इन्होंने महिला सशक्तिकरण की फील्ड में काम किया है। पिछले 28 सालों से ये काम कर रही हैं और पिछले 28 सालों में फ्रेंड्स इन्होंने लगभग अट्ठाईस हज़ार महिलाओं को स्वरोजगार प्रदान किया है। इनके इन्हीं प्रयासों के लिए हम देखते हैं कि 2019 में इनको नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। इसके बाद हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ के जगेश्वर यादव जी को भी पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो पीवीटीजी यानी कि पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए काम करते हैं। खासकर इन्होंने बिहोर और कोरवा ट्राइबल ग्रुप के लिए काम किया है, इस पॉइंट को नोट करिएगा। फिर हम देखते हैं छत्तीसगढ़ के ही हेमचंद मांझी जी को। फ्रेंड्स, ये पारंपरिक औषधि चिकित्सा में काम करते हैं और पिछले 50 वर्षों से ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को ये कम कीमत पर दवाइयाँ मुहैया करा रहे हैं, इसलिए इनको 2024 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिर हम देखते हैं पश्चिम बंगाल के दुखू मांझी जी को, जो कि फ्रेंड्स एक ट्राइबल एनवायरमेंटलिस्ट हैं, यानी कि फ्रेंड्स ये पर्यावरण के लिए काम करते हैं। इनके बाद हम देखते हैं अंडमान के के चेलामल को। फ्रेंड्स, ये एक ऑर्गेनिक फार्मर है, यानी कि ये एक जैविक किसान है। इन्होंने अंडमान में 10 एकड़ पर जैविक फार्म सफलतापूर्वक विकसित किया है, जहां पर ये नारियल के अलावा दूसरी चीज़ों को भी उगाते हैं। नेक्स्ट है मिजोरम के संथन कीमा जी, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता है और फ्रेंड्स ये बच्चों के लिए काम करते हैं। ये मिजोरम का सबसे बड़ा अनाथालय चलाते हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। इनके बाद हम देखते हैं कि बिहार के दंपत्ति शांति देवी पासवान और शिवन पासवान जी को पेंटिंग के क्षेत्र में पद्मश्री दिया गया है। ये मधुबनी पेंटिंग करते हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। इनके अलावा हम देखते हैं कि श्री अली मोहम्मद और श्री गानी मोहम्मद को भी एक साथ पद्मश्री दिया गया है। ये दोनों राजस्थान के सिंगर हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। आइए फ्रेंड्स हम देखते हैं स्पोर्ट्स जगत से कितने लोगों को पद्मश्री दिया गया है। तो फ्रेंड्स इस साल को मिलाकर सात स्पोर्ट्समैन को पद्मश्री दिया गया है। सबसे पहले हम देखते हैं टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना जी को दिया गया है। इसके बाद friends squash player Joshna Chinappa ji को ये पुरस्कार दिया गया है। हॉकी प्लेयर हरविंदर सिंह जी को पद्मश्री दिया गया है। मलखम्ब के खिलाड़ी उदय देश पांडे जी को यह पुरस्कार दिया गया है। फिर तीरंदाज पूर्णिमा महतो को यह पुरस्कार दिया गया है। इसके अलावा friends para badminton coach Gaurav Khanna ji को यह पुरस्कार दिया गया है और friends para swimmer Satendra Singh Lohiya ji को यह पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स कुल मिलाकर हम देखते हैं कि स्पोर्ट्स जगत से सात लोगों को पद्मश्री 2024 में दिया गया है। इस पॉइंट को जरूर नोट करिएगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने सभी इंपॉर्टेंट पद्म अवार्ड्स को डिस्कस कर लिया है। अब समय है फ्रेंड्स MCQ सेशन का। आइए फ्रेंड्स एक एक करके इंपॉर्टेंट MCQs देख लेते हैं, जहाँ से हमको एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। crazy gk trick ने yearly current affair book Shankhnaad को लॉन्च किया है। इस बुक में आपको साल भर के सभी इंपॉर्टेंट current affairs मिल जाते हैं। और फ्रेंड्स, इस बुक की खास बात यह है कि हर महीने इस बुक को अपडेट किया जाता है, तो जिस मंथ भी आप लेंगे उस मंथ फ्रेंड्स आपको इसकी अपडेटेड कॉपी मिल जाएगी। इस बुक को फ्रेंड्स आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं और उसकी लिंक फ्रेंड्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार पद्म पुरस्कार कब दिए गए थे? तो फ्रेंड्स, भारत में पद्म पुरस्कार की शुरुआत 1954 में हुई थी, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने व्यक्तियों को 2024 में पद्म पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो जैसा कि हमने डिस्कस किया, इस साल 134 व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार दिया जाएगा। मगर फ्रेंड्स, यहाँ पर नोट करना कि घोषणा 132 पद्म पुरस्कार की हुई है, क्योंकि दो पद्मश्री डुओ कैटेगरी में, इसलिए व्यक्ति 134 हो जाएंगे। नेक्स्ट है, कितने व्यक्तियों को 2024 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, 5 लोगों को 2024 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कितने व्यक्तियों को 2024 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, 2024 में 17 लोगों को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 2024 में पद्मश्री पुरस्कार से कितने व्यक्तियों को सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, 2024 में 112 लोगों को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो यहाँ पर से आंसर हो जाएगा 112। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीबी को निम्नलिखित में से कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, फातिमा बीबी जी को भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पद्म विभूषण। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित पार्वती बरुआ किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो जैसा कि हमने डिस्कस किया था, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता है जो कि खास तौर से हाथियों की देखभाल करती हैं और उनके संरक्षण के क्षेत्र में काम करती हैं। यहाँ पर इस पॉइंट को जरूर नोट करिएगा कि ये पहली महिला महावत बन गई हैं जिनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोशना चिनप्पा किस खेल से संबंधित हैं? फ्रेंड्स, 2024 में जोशना चिनप्पा को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, ये स्क्वैश के खिलाड़ी हैं, तो यहाँ पर से आंसर हो जाएगा स्क्वैश। फ्रेंड्स, जोशना चिनप्पा ने 2022 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड जीता है, इस पॉइंट को नोट करिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स में ये भारत के लिए पदक ला चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मलखम खेल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, उदय देश पांडे जी मलखम खेल से संबंधित हैं। मलखम खेल भारत का पारंपरिक खेल है जो कि 12वीं शताब्दी से चला आ रहा है। उदय देश पांडे जी ने एक बार फिर से इस खेल को पॉपुलर किया है पूरे भारत में, इसलिए फ्रेंड्स इनको 2024 में मलखम खेल के लिए पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री चामी मुर्मू जी को किस वर्ष महिला शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था?
2019 में उनको नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया था, इस पॉइंट को नोट करिएगा। और 2024 में इनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित जागेश्वर यादव किस राज्य से संबंधित हैं? फ्रेंड्स, जागेश्वर यादव छत्तीसगढ़ से संबंधित हैं। जागेश्वर यादव एक सोशल वर्कर हैं, यानी कि सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जो कि पीवीटीजीज के लिए काम करते हैं, यानी कि पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे जैविक खेती के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, अंडमान के के चेलामल को 2024 में जैविक खेती के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा के चेलामल। अगला क्वेश्चन है, एम वेंकैया नायडू जी किस वर्ष भारत के उपराष्ट्रपति बने थे? 2024 में फ्रेंड्स इनको पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और फ्रेंड्स ये भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति थे जिन्होंने 2017 में कार्यभार संभाला था। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा 2017। 2017 से लेकर 2022 तक ये भारत के उपराष्ट्रपति रहे, इस पॉइंट को नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सांस्कृतिक नृत्य भरतनाट्यम के लिए 2024 में किसे पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पद्मा सुब्रमण्यम जी। फ्रेंड्स ये तमिलनाडु से आती हैं और ये एक भरतनाट्यम डांसर हैं। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा पद्मा सुब्रमण्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत 2024 में पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? 2024 में सिर्फ एक ही व्यक्ति को मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है और उनका नाम है श्री बिंदेश्वर पाठक। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बिंदेश्वर पाठक जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म भूषण से सम्मानित यंग ली किस देश के हैं? फ्रेंड्स ये ताइवान देश से आते हैं और उनको 2024 में पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी फिल्म के लिए मिथुन चक्रवर्ती को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? फ्रेंड्स 2024 में हम सभी जानते हैं कि मिथुन चक्रवर्ती को पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है, मगर फ्रेंड्स उनको तीन बार नेशनल अवार्ड मिल चुका है और 1976 में जो उनकी पहली फिल्म थी मृगया, उसके लिए उनको फ्रेंड्स बेस्ट एक्टर के लिए नेशनल अवार्ड दिया गया था। इसके अलावा फ्रेंड्स उनको 1992 में भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था और 1995 में उनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला था स्वामी विवेकानंद मूवी के लिए। इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 2024 में पद्म भूषण से सम्मानित राम नायक किस प्रदेश के गवर्नर रह चुके हैं? तो फ्रेंड्स ये यूपी के गवर्नर रह चुके हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवम पासवान और शांति पासवान को किस क्षेत्र में योगदान के लिए पद्मश्री 2024 से सम्मानित किया गया है? फ्रेंड्स ये दंपत्ति हैं और फ्रेंड्स इनको लोक चित्रकला के लिए पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स ये मधुबनी पेंटिंग करते हैं, इस पॉइंट को नोट करिएगा। और ये बिहार फ्रेंड्स, ये मधुबनी पेंटिंग करते हैं और ये बिहार से आते हैं, इस पॉइंट को भी नोट करिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसे पत्रकारिता के लिए पद्म भूषण दिया गया है? तो फ्रेंड्स, पत्रकारिता के लिए हम देखते हैं तो कुंदन व्यास जी को पत्रकारिता के लिए पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा कुंदन व्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हमने इसको स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था, तो रिकॉल करके इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने MCQ सेशन भी सॉल्व कर लिया है। इसी के साथ फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने पद्म अवार्ड से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकती थी उसको डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको आज का ये सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.